Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं गेहूं के आटे का बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और tasty nasta. इस नाश्ते को बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम तेल में हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा और खाने में tasty होने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होगा। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए इसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सके। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक कप जितना भुना वाला चना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह के हमने साबुत चने का इस्तेमाल किया, इसमें बिल्कुल भी छिलके नहीं है। तो इसी तरह का चना आपको इस्तेमाल करना है। तो इस चने को हम एक मिक्सिंग जार में डाल देंगे और इसका हम एक फाइन सा पाउडर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने चने को अच्छे से पीस लिया है। तो इसे अब हम एक दूसरे बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो कुछ इसी तरह का दरदरा सा पाउडर आपको तैयार करना है, बहुत ज़्यादा महीन नहीं करना है। तो यहाँ पर हमने इसे अलग बर्तन में ट्रांसफ़र कर दिया है। तो अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पर। तो फ्रेंड, अब अपने नाश्ते के लिए हम आटा लगाएंगे, जिसके लिए हम एक बोल ले लेंगे। उसमें हम डालेंगे एक कप जितना गेहूं का आटा। तो गेहूं के आटे को आपको अच्छे से छान लेना है, उसके बाद ही इस्तेमाल करना है। तो एक बड़ा कप जितना हम गेहूं का आटा लेंगे और इसका हम एक चौथाई कप जितना लेंगे सूजी। तो सूजी से हमारा जो नाश्ता होगा वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। तो बस एक चौथाई कप सूजी आपको डालना है। तो यहाँ पर सूजी आप मोटी या महीन कोई भी दाने के इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सूजी डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी अजवाइन। अजवाइन आप ज़रूर डालिएगा, इससे हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच जितनी मेल्टेड घी। घी से हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा क्रिस्प आएगा। तो अब इन सभी चीज़ों को हम हाथों से अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो ऑयल की जगह पर यहाँ पर बटर या फिर किसी भी cooking ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो अब हम इसमें धीरे धीरे करके पानी डालेंगे और इसका हम एक सेमी सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। जैसे हम नॉर्मल चपाती के लिए आटा लगाते हैं, सेम उसी तरह से आपको इस आटे को लगाना है, लेकिन इस आटे को आपको सिर्फ जोड़ना है, इसे अब बहुत ज़्यादा नीट नहीं करना है। तो देखिए थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते जाएंगे और अपने आटे को हम अच्छे से समेट लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने आटे को काफ़ी अच्छे से बाइंड कर लिया है। तो अब इसी स्टेज पर हम इसे रेस्ट पे छोड़ देंगे। तकरीबन दो से तीन मिनट हम इसे रेस्ट पे छोड़ेंगे, तब तक कि अपनी हम दूसरी तैयारी कर लेंगे। तो फ्रेंड, अब हमने जो अपने चने का पाउडर तैयार करके रखा था उसे हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच जितनी अजवाइन। अजवाइन का जो टेस्ट होता है वो इस नाश्ते में बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो आधा छोटा चम्मच जितनी अजवाइन डालिएगा। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितनी रेड चिली फ्लेक्स। अगर आप बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं खाते तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना भुना हुआ ज़ीरा पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। तो सारे स्पाइसेस को ऐड करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया और दो से तीन हरी मिर्च। तो हरी मिर्च आप चाहें तो यहाँ पर स्किप कर सकते हैं, लेकिन हरी मिर्च का जो टेस्ट होता है वो इस नाश्ते में बहुत ही अच्छा आता है। आप चाहें तो यहाँ पर थोड़े से अदरक के टुकड़े का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद अपनी स्टफिंग को थोड़ा सा और चटपटा बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा मिर्ची का अचार और साथ ही हम इसमें मिर्ची के अचार का जो तेल होता है वो भी ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच जितना, ताकि इसमें बहुत ही अच्छी सी बाइंडिंग आ जाए। तो मिर्ची के अचार को मिक्स करते हुए हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो यहाँ पर मिर्ची का अचार बहुत ज़्यादा खट्टा होता है तो इसलिए आपको इसके अंदर अमचूर पाउडर डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो मिर्ची के अचार की जगह पर आम के अचार का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो भी अचार आपके घर में ईजिली अवेलेबल हो वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो यहाँ पर हमारी ये चटपटी सी स्टफिंग रेडी हो चुकी है। तो आप फटाफट से अपने आटे को चेक कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा आटा काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो बस एक से दो मिनट में हमारा जो आटा होता है वो सॉफ्ट हो जाता है। तो हम इसे इस तरह से नीड कर लेंगे एक से दो मिनट के लिए। इसके बाद इस तरह से थोड़े से अमाउंट में इस डो को लेंगे और हाथों से अच्छे से इसकी स्मूथ लोई बनाएंगे। एक बार जब हमारी लोई अच्छे से बनकर तैयार हो जाएगी तो हम इसे एक बोल का शेप दे देंगे ताकि हम इसके अंदर अपनी फिलिंग को फिल कर सकें। तो इसी तरह से अपने सारे डो को हम इस तरह की कटोरी का शेप दे देंगे। जैसे हम आलू का पराठा या फिर कचौड़ियाँ फिल करते हैं, उसी तरह से आपको इस आटे को फिल करने के लिए स्पेस देना है। तो फ्रेंड्स, हमने अपनी सारी लोइयों को इस तरह से शेप में बना के रख दिया है। तो अब फटाफट से अपने एक एक लोई में हम अपनी स्टफिंग को फिल करेंगे। तो सबसे पहले अपनी स्टफिंग को हम ले लेंगे और एक से डेढ़ चम्मच के करीब स्टफिंग को हम इस तरह से इसके सेंटर में रखेंगे। स्टफिंग को हम इस तरह से उंगलियों से हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि ये बिल्कुल भी बिखरे नहीं। इसके बाद इस तरह से हम इसे अच्छे से फोल्ड करेंगे और जो भी हमारा एक्स्ट्रा आटा निकलेगा उसे हम इस तरह से निकाल देंगे ऊपर करके। इस बचे हुए आटे से आप फिर से अपनी लोइयाँ तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से हम हाथों से इसे हल्का सा फ्लैट करेंगे ताकि ये थोड़ा सा पतला हो जाए और बहुत ही ईजिली कुक हो जाए। तो जितना पतला हो सकेगा उतना पतला इस नाश्ते को हम बनाएंगे ताकि ये जल्दी कुक हो जाए। तो इस तरह से अपनी सारी स्टफिंग को हम एक एक करके फिल करते जाएंगे। अगर आपकी स्टफिंग बहुत ज़्यादा बिखर रही है तो आप इसमें एक से दो चम्मच के करीब घी या फिर तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने सारे नाश्ते को इसी तरह से बनाकर रेडी कर लेना है। तो चलिए फटाफट से इसे हम बना लेते हैं। तो यहाँ पर हमने अपने सारे नाश्ते को अच्छे से शेप दे दिया है। तो अब इसे हम फटाफट से कुक कर लेंगे। तो कुक करने के लिए यहाँ पर हमने आयरन पैन का इस्तेमाल किया है। इससे हमारा नाश्ता जो है वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। तो इसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे और तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। जैसे ही हमारा तेल थोड़ा सा गर्म हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे अपने नाश्ते को एक एक करके। अगर आपके पास इस तरह का पैन नहीं है तो आप इसे डायरेक्ट तवे पर भी बना सकते हैं। तवे पर बनाने के लिए आपको इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा देना है। ये नाश्ता बिल्कुल भी चिपकता नहीं है, आप चाहें तो इसे विदाउट ऑयल भी बना सकते हैं। तो अब इसे हम कवर कर देंगे एक से दो मिनट। तो नाश्ते को ढककर पकाने से हमारा नाश्ता जो होता है वो अंदर तक अच्छे से कुक हो जाता है। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ये फूल गया है। तो अब इसे हम पलट देंगे। दूसरी साइड पलट कर भी हम इसे अच्छे से पकाएंगे, लेकिन दूसरी साइड भी पलट कर आपको इसे फिर से ढकना है ताकि आपका नाश्ता बहुत ही अच्छे से कुक हो जाए। क्योंकि हम इस नाश्ते को बहुत ज़्यादा डीप फ्राई नहीं कर रहे हैं, ना ही इसके अंदर हमने बहुत ज़्यादा ऑयल डाला है, इसलिए हम इसे कवर कर देंगे ताकि ये भाप से अच्छे से स्टीम होकर पक जाए। तो देखिए इस तरह से अपने सारे नाश्ते को हम अच्छे से पकाएंगे। तो देखिए कितना प्यारा सा कलर आ चुका है हमारे नाश्ते में। तो बस एक से दो मिनट हम इसे अच्छे से पलट करके पकाएंगे जब तक ये अच्छे से क्रिस्पी नहीं हो जाती। तो जब आपको लगे कि ये काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो गई है और काफ़ी अच्छे से कुक हो गई है, तब आपको इसे निकाल लेना है और इसी तरह से आपको बाकी बचे नाश्ते को भी बना लेना है। फ्रेंड्स, बनकर तैयार हो चुका है हमारे गेहूं के आटे का ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और tasty nasta. आप इसे किसी भी चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। आप इसे एक से दो दिन रख कर भी खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। तो यहाँ पर अगर आप इसे बहुत ज़्यादा हफ्तों तक रखना चाहते हैं तो आप इसके अंदर प्याज वगैरह ऐड ना करें। तो देखिए यहाँ पर अब इसे हम आपको तोड़कर भी दिखा देते हैं, क्योंकि हमने इसके अंदर सूजी डाली है तो ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी लगती है खाने में। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट में बताइएगा कि आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी।
वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में से शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye and take care and thanks for watching.